नमस्कार दोस्तों, मैं विकास सर्मा, आप सभी का अपनी यूट्यूब चरेबर स्वागत करता हूँ क्या पहाड़ों को याद कर लेना चाहिए, जैसे भी हो, रोड लर्निंग से, रट कर, प्रोसेजर को समझ देना चाहिए, कुछ ट्रिक को सीख ले, सीख सीख कर, जब भी हम इस कोस्टन पर रिफलेक्ट करेंगे, तो हम पाएंगे इस कोस्टन का जवाब चुपा हुआ है, य आज हम बात करेंगे कि पहाड़ों पर समझ कैसे बनाएं, समझ के साथ साथ कुछ ट्रिक्स और कुछ प्रोसीजर भी जानेगे, इसके लिए हम तीन बातों का ध्यान अखना होगा, टेबिल को याद किया जाए ना किया जाए, इस कोस्टन के जवाब में, नमबर एक, बच् अज़ते कैसे हैं, ड्राइब कैसे होते हैं, इसकी समझ बनाने का एक अच्छा खासा एक्सपजर मिलना जरूरी है, नमबर तीन, जब पहाड़ों को याद कर लेते हैं, खासकर दो से दस तक, तो यह हमारी ओरल मेमोरी में जो बश जाते हैं, यह हमें अर्थमेटिक कुछ स को इन पर जाए जोड डाल देते हैं, कि हमारे हेल्प करेगा, पहाड़ों याद कर लेना, गुणा के सवाल करने में, या आने वाले अर्फमेटिक्स प्रोबलम में, पर जो गुणा के कंसर्ट को समझना, और पहाड़े बनते कैसे हैं, इसको समझना, हमारे टीचर भी क्ला होते हैं, कुछ ट्यून कर रहे होते हैं, तो बच्चों का मुजिक की तरफ इंकलाइनेशन होता है, तो उन्हें मुजिक के साथ-साथ यात हो जाते हैं, पर अचानल चीदा पहाड़ां के सामने आता है, तो तो में वारी फैल-फैल हो जाती है, परेंट्स और टीचर पैनि बच्चों को गड़ित या कुछ भी सिखाते सबें हमारी बाते यह हमारी संबाद बच्चों का थो रहा है वो रियल न हो तो यह रियलिस्टिक तो हो नहीं चाहिए बच्चे अपनी क्लास में होने वाली चर्चा को होने वाले संबाद को खुद से जुड़ा महसूस करेंगे तो concept बनने की जो procedure है वो असानी से हो रहा होगा गुणा का जब हम बात कर रहोते हैं पाड़े सिकार हैं मल्टिपिकेशन की तो जरूर है कि बच्चों को समु का ग्यान हो बच्चों को समु में गिनने की आदट डालनी है जैसे लाला जी ने लट्ड ने —खन गडnar है अधि हैं म समुझा है कि वेपा है बच्चों को बेल में बात कर सकते हैं और हम बीकलों के बोल रहे हैं activate ओड़े हैं ने का की दो एक गुरूप में कितने अभयव हैं, तो बच्चे बस्तुओं को गुरूप में गिनना सीखें, यानि तिल्ली गिनों, तो बच्चे एक दो, तीन, चार ना करके गुरूप बना दिये, एक, दो, तीन, चार, पांथ, छे गुरूप हैं, और एक गुरूप में कितने-कितने है चार-चार है जब बच्चों को समूह में गिनने का अच्छा कासा एक्सपोजर मिल चुका है और हाँ धान रखें एक जैसे चीजों से ही बच्चों को समूह न बन बाएं इससे बच्चों में कहता है कि अबिल समूह इनी के बनते हैं कुछ बीर्ट्स, कुछ कंकर पत्थर, ट हाते समय पहला स्टेप जो होगा और सेक्ड के पिच्चर के पहना चाहिए जिसे इस के बाद नेक्स्स टेप क्या होगी Ubげ सम्हुमें बच्चों को एक्सकतर दे दिया है उनको आbbe ऑदथ हो चुकी है चीजों को सम्हुमें रखने सो में गिनने की अब बच्चों को से थाना नड़ेच सब्सक्रिफ सब्सक्राइएं गिनना सिखाया, अब हम बच्चों को स्क्रिप काउंटिंग की आदा डलबा रहे हैं। अब सबसे पहले हम दो का टेबिल, दो के टेबिल को इंट्रड्यूस करेंगे बच्चे की लाइफ में। बच्चों को पहला नहीं बता देना है, बच्चों को कोई दो कंकर, कोई दो पत्थर, कोई दो चीज़े रखनी है, एक, दो, और दो चीज़े लेकर आए, उन्हों दो बार रखा, तो दो चीज़े एक बार हैं, फिर दो चीज़े दो बार हैं, और दो चीज़े, बच्चा ख पूरा पहाड़ा बच्चे को बन बाएंगे फिर उसके बाद गड़ित में जो कुछ हम बात करते हैं उसको लिखते भी हैं पहली बार में दो चीजे ली तो कितनी हुई दो चीजे दूसरी बार में फिर दो का गुरूप दो का समू है दो चीजे दो बार दो का समू तीन बार दो का समू चार बार इस तरह से बच्चे को हम जो जो करते जा रहे हैं जो प्रोसेजर उसको हम उसको लिखना ही बता रहे हैं दो के टेबल के बाद पर पांच के टेबल हम सुनू में सिखाएंगे पाड़ों को हम चीजों से करा चुके हैं हम इस तरह से पाड़ों करा सकते हैं दो का पाड़ा बना रहे हैं पहला ही पहला गुरूप है कितने गुरूप है दो का गुरूप है एक गुरुक बनाया हमने, कितने का बनाया दो का बनाया, क tablespoon जमालोब पाँच का पाडा बनाना आ gonna एहला गुरूप गुरूप में कितने मेंबर हैं पांच दूसरा गुरूप गुरूप में कितने हैं पांच इस तरह से हमारा पाड़ा बंदा चला जाएगा और बच्चे पाड़े को बनाते चले जाएगे इस activity को हम बच्चों के साथ इस्ट्रो से भी करा सकते हैं हम इस्ट्रो को ऐसे रखेंगे उनके उपर हम एक इस्ट्रो रखेंगे और जहां एक क्रोस बन रहा है इनको बच्चों गिनना है तो ये एक पहले गुरूप बना रहे हैं कितने गृूव बना रहे हैं पांच मै कई two block बन चुके हैं कितने के पांच पांच के तीदkich बन चुके हैं तो पच्चों को बच्चों को समझना चाहिए took यह चार गुणा पांच लिखा है तो इस चार गुणा पांच का मतलब क्या है यानि चार समू है पांच-पांच के पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पांच-पा पांच-पांच-पांच-दस और फिर पांच हुए 15 फिर पांच हुए 20 फिर पांच हुए को मजबूत करने के लिए पैट्रों को पहेचानना चो गड़ित को समझने का एक महत्पून पढ़ाब है यह बहुत जरूरी है अब बच्चे दो के जब पाड़े को लिख रहे हैं तीन के जब पाड़े को लिख रहे हैं चार के पांच के तो उनको कुछ पैटरों से खेलें उनके पैटरों को पहचानें उनके पैटरों में रच बस जाएं तो हम देखेंगे, हम दो का पहाड़ा लिखते हैं, तो दो के पहाड़े में 2, 4, 6, 8, 10, 12, यह निनि के वह एकाई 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 कांग लिख लिखा है, तो हम देख रहें कि 2, 4, 6, 8, 0, दो चार चे आठ जीरो एक बात और हां इस पर जरूर ध्यान देना है कि पहाड़े दस पर ही खतम नहीं हो जाते हैं अगर हम इस दो के पहाड़े को आगे बढ़ाएंगे तो बीस के बाद बाइस चोबिस चबिस अठाइस तो हम यह देखेंगे कि जब हम लगातार गिंती को आगे लिखेंगे यहां मैं कि बढ़ इकाई कांग से लिख रहा हूँ कि हम इस पर बच्चे को जोड डालना था तो तीन के पहाड़े में तो तीन के पहाड़े में साइध इस तरह का पैटर आय ना आए तीन के पाड़े में किस तरह का पैटर आता है मैं आपके साथ सेर करता हूं 3 2 6 3 9 3 4 12 3 15 15 15 18 37 21 38 24 37 27 आप देख रहे हैं जब बारा बोल रहा हूं मैंने दो लिखा है मैंने कि एक आइकन को लिख रहा हूं यह कि मैंने आपको फाइनल बता दिया है जहां बच्चे करते करते पहुचेंगे तो इसमें देख को कितना सुन्दर पैटर्न मनाएं एक दो तीन चार पांच में छे के हर पाले को लिखें आगे दस से आगे तक बढ़ाएं उनके उनको अप्जर्ब करें उन्हें बार बार देखें और जुए पैटर्ण पहुआ में बहुत उयासे संबाद करनी की ज़रूरत है देखते हैं साथ के पैड़े में कैसा खुबप्शूरत बनता है और बी पैटर्न जो आपको मिलें तो जादे बहतर बन रही होगी साथ के पाले को देखते हैं आप देख रहे हैं कि कितना खुबसूरत पैटर्न बन पड़ा है जैसे तीन के पाले में एक दो तीन चार पांथ छे साथ आठ नो इसको अगर पूरा पाला विजूलाइज करना है तो बच्चे मानस चेतर कर पा रहे हैं कि हमारे इसमें देख कैसे जीरो एक दो जहां छोड़ा है बहां सुरू कर दो दो तीन चार जहां छोड़ा है बहां से सुरू कर दो चार पांथ छे क्या पाला नहीं बन गया है हमने किया कि मैं repeat कर देता हूं कि भल गिंती लिखी 1,2,3,4,5,6,7,8,9 0,1,2 जहां ख़तम के बाद सुरू किया 2,3,4 जहां ख़तम के बाद सुरू किया 4,5,6 जिन खेल खेल में बच्चों को एक पाढ़ा तयार हो गया है जो ट्रिक बजार में या फिर जो आप आते आ रहे हैं उनको बच्चों को बताना है जैसे हम जनरली नो के पाड़े की जो ट्रिक पर चलित है कि गिंती लिख दो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, जी ओ, फिर उल्टी गिंती लिख दो उसको भी बच्चों पकाना है नो गुणा चार, यह नो चोक कितने होते हैं, तो जो मेरी चार नमर की उंगली है एक, दो, तीन, चार, उसको मैं डाउन कर दूँगा ज्यार, डाउन क्या है, उसके कितनी उंगली बची? तीन, इधर कितनी बची है? छे, और यह मेरा नो चोक, छचार, दौश, साथ आठ उसको मैंने डाउन किया मेरे जो डाउन उगली मैंने किया उसके हितनी उगली बच्ची है साथ उसके हितर के सब्सक्राइब दो जरा है कितना बना 72 नो अठे 72 नियों का पाड़ा हमारे फिंगर पर तयार है इस तरह एक से सो तक की नंबर फैक्ट जो है लिखकर नो, बारह, तीन के पहाड़े में जब बच्चे कलरेंगे तो देख पा रहे हैं के तो आप जो आपको इसमें भी धिख रहा करना है कि यह जब पहाले याद हो जाएंगे या बच्चे को समझ में आ जाएंगे तो इसके बाद का काम बहुत असान हो जाता है अगले बच्चे को ले जाना बच्चे पैटरंज खेली रहे हैं फिर उने लिखने में कुछ दिक्केते आ रही हैं तो उन बच्चे के लिए हम प्रैक्टिस अभ्यास कैसे कर बाएं तो मानुसर दो का पाड़ा बनाना है तो बच्चे को को दो तक लिखो एक दो तीन चार पांच छे तो अगर दो का पाड़ा बनाने तो फिर दो तक लिखना था एक दो तीन चार पांच छे साथ आट दो कर टेबल तैयार है मनलों अब तीन का बनाना है तो तीन तक लिखेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो तो तीन का पाड़ा बंद सला जाएगा तो फिर चार पाड़ा बनाना है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा बच्चों गिंती याद हो चुकी होती है तो बच्चों गिंती का भ्यास कराना है और जितनी बार पाड़ा बनाना चाहरा है उतने तो गिंती लेके जाएं और बच्चों का पाड़ा पंदा चल लेते हैं कि एक बार इस बात को रिपीट कर देते हैं कि पाड़ंबने पूरे बनते हो देख लीजें की दो तो लिखेंगे गिंती 3 तीन कना ठीवा दो तीन्क पाड़ा बन वहके त्यूर मेंने आध्यूर इस है पर दह रहा है तो हैक दो जब कुछ कीजों के साथ गतिविदी कर रहे होंगे, उन्हां कुछ चित्र बनारहह होंगे, कुछ इश्टरो से खेल रहे होंगे, ये कुछ पैटरन को पहचान रहे होंगे, तो जब खेलते खेलते देखते पैटर पजाते बेढ़ने, जो इन्सानी छमता है, जनलाइज करने की तो पहाड़े खुद से कुद गढ़ रहे होंगे उन पहाड़ों को जब गढ़ना सुरू कर दें तो लिखने के वीडियो आप पास तुरन पहुच जाए थैंक यू दोस्तो